हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे data structure operations की विद एन example, क्योंकि लास्ट वीडियो लेक्चर में, पिछले वीडियो लेक्चर में हमने आपको data structure के ऑपरेशंस के बारे में तो बता दिया था कि जो बेसिक ऑपरेशन थे data structure के जो परफॉर्म किए जाते हैं, और अपार्ट फ्रॉम बेसिक हमने दो और आपको ऑपरेशन बताए थे। आज हमको आपको एक example लेके उसको एकदम क्लियर कर देते हैं कि किस किन कंडीशंस में या किन सिचुएशन में हमें कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना होगा। तो देखिए, जैसे हमने लास्ट लेक्चर में आपको बताया था कि जो भी data structure के ऑपरेशन है, data structure operations, ठीक है, तो जिन स्टूडेंट्स ने लास्ट वीडियो नहीं देखी है प्लीज़ उसको रेफर कर लीजिए, वहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा। आज हम उसके आगे का पढ़ा रहे हैं। तो data structure operations जो हम लोगों ने बात की थी उस दिन, वो बात की थी एक तो traversing, सेकेंड था आपका searching, third inserting, fourth deleting, और अपार्ट फ्रॉम these four हमने आपको ये बताया था कि इन सब स्पेशल सर्कमस्टांसेस दो और ऑपरेशन परफॉर्म किए जाते हैं data structure पे। एक होता है सॉर्टिंग और दूसरा होता है मर्जिंग। ये इतना हम लोगों ने लास्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ा था। अब हम लोग एक example लेते हैं कि मान लीजिए से example लेके हम इस चीज़ को समझाते हैं, ठीक। इसमें क्या है कि मान लीजिए कोई ऑर्गेनाइजेशन है that contains a membership file in which each record contains the following data for a given member. तो मान लीजिए कोई ऑर्गेनाइजेशन है किसी भी, जैसे मान लीजिए आपने डिफरेंट तरह के सोसाइटी क्लब सुने होंगे, ये सुने होंगे, उसका मेंबरशिप का कार्ड है, तो उसमें क्या है कि उस वो डेटा जो है स्टोर है। अब उसमें किसी भी मेंबर के कौन-कौन सी डिटेल हमारे स्टोर्ड है, तो जैसे मान लीजिए उसका नाम हो गया, नेम, एड्रेस, टेलीफोन नंबर, ठीक है, और हमने कहा से उसकी एज और सेक्स। तो ये मान लीजिए ये डिटेल्स जो है सारे मेंबर्स की स्टोर्ड है उस data structure में, नाम, पता, फ़ोन नंबर, एज और सेक्स, क्या जेंडर है उसका, ठीक है। अब इसमें देखिए वन बाय वन करके हम आपको example लेके समझाते हैं। जैसे पहला हमने पहली example ली, हमने कहा suppose the organisation wants to announce a meeting through a mailing. मान लीजिए जो ऑर्गेनाइजेशन है जिसके पास ये डेटा स्टोर है, उन्हें सारे मेंबर्स की मीटिंग रखनी है, और कैसे इनवाइट कर सारे मेंबर्स को इन्फॉर्म करना है, मेलिंग के थ्रू। तो मेलिंग के थ्रू इन्फॉर्म करने के लिए क्या करना होगा? Then one would traverse the file to obtain name and address of each member. तो आपको किसी व्यक्ति को फ़ाइल को, फ़ाइल पे कौन सा ऑपरेशन करना होगा? ट्रेवर्जल, ट्रेवर्स करना होगा ताकि सारे मेंबर्स का नेम और एड्रेस मिल जाए। ठीक, तो that is traversal operation. Clear हो गया। सेकंड example आप लीजिए, सेकंड क्वेश्चन कि suppose one wants to find the names of all members living in a certain area. मतलब अगर हम ये चाह रहे हैं या कोई भी ये चाह रहा है कि किसी सर्टेन एरिया में रहने वाले सारे मेंबर्स का हमको नेम मिल जाए, तो किसी सर्टेन एरिया में, जैसे मानिए हमने कहा से डिस्ट्रिक्ट कुछ भी हमने कहा से प्रयागराज या वाराणसी या लखनऊ में रहने वाले सारे जो अपने मेंबर्स हैं उनका नाम मिल जाए, तो आपको क्या करना होगा? तो कौन सा ऑपरेशन इस पर परफॉर्म होगा? इस पर परफॉर्म होगा searching, उसको search करना होगा, सिटी को या डिस्ट्रिक्ट को जो भी है वो search करना होगा। तो इस पे कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म होगा? Searching. क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप आ जाइए। मान लीजिए one wants to obtain address for a given name, किसी पर्टिकुलर नाम का हमें एड्रेस निकालना है वहां से। इसमें क्या करना होगा? आपको searching करना होगा, और बल्कि देखिए इसके यहाँ पे searching करना होगा किसी पर्टिकुलर नाम का एड्रेस निकालने के लिए। बल्कि यहाँ पे जो हमने कहा था सेकंड वाले पार्ट में कि one wants to find the names of all member in a certain village, जब ऑल मेंबर यानी उसको पूरा traversal करना होगा ना, तो यहाँ पे भी देखिए traversal का मतलब one has to visit a each and every record of the data structure, तो ये भी traversal होगा, ये भी traversal होगा। थर्ड में जिसमें उसको किसी पर्टिकुलर नाम वाले का एड्रेस चाहिए तो उसको searching करनी होगी। ठीक, फिर नेक्स्ट आप आ जाइए। Suppose a new person joins the organisation, मान लीजिए कोई नया पर्सन जो है मेंबरशिप ज्वाइन करता है, तो जब नया पर्सन मेंबरशिप ज्वाइन करता है तो क्या करना होगा आपको? आपको उसका रिकॉर्ड insert करना होगा। तो फिर यहाँ पे आपको क्या करना होगा? इंसर्शन ऑपरेशन परफॉर्म होगा, यहाँ पे होगा inserting, क्योंकि नया मेंबर आ रहा है इसलिए आपको inserting ऑपरेशन या इंसर्शन कह लीजिए, कुछ भी कह लीजिए, मतलब नया रिकॉर्ड इंक्लूड करना होगा। ठीक, नेक्स्ट आप आ जाइए। सपोज कीजिए फिफ्थ पार्ट है क्वेश्चन का कि सपोज ए मेंबर डाइज, या मान लीजिए कोई मेंबर चला गया से अनफॉर्चुनेटली उसकी डेथ हो गई, या उसने मान लीजिए मेंबरशिप अपनी रिन्यू नहीं कराई और वो रिन्यू कराने में इंटरेस्टेड भी नहीं है, तो क्या होगा, फिर उसका रिकॉर्ड कैरी करने का कोई मतलब नहीं है, तो उसको हम delete कर देंगे। ठीक, तो इसमें क्या होगा, इसमें delete operation परफॉर्म होगा, deleting, deleting the record. ठीक, उसके बाद और कौन से ऑपरेशन होते हैं, नेक्स्ट मान लीजिए से A B C D E F operation यही लिख लेते हैं। इसमें क्या है, suppose a member has moved and has a new address and telephone number, given the name of the member one would first need to search for the record. मान लीजिए कोई मेंबर कहीं से मूव किया, भाई कोई मान लीजिए मिस्टर ए है, मिस्टर ए पहले प्रयागराज में रहते थे और अब वो, और उनका मोबाइल नंबर, उनका फ़ोन नंबर कुछ और था और अब वो शिफ्ट कर गए वाराणसी में, उनका फ़ोन नंबर भी चेंज हो गया, मान लीजिए टेलीफोन नंबर। तो क्या होगा, आपको अपडेट करना पड़ेगा उनका रिकॉर्ड। तो इसमें क्या होगा कि पहले आपको गिवन नेम के लिए पहले उनका रिकॉर्ड ढूंढना होगा। ठीक है, तो यानी सबसे पहला ऑपरेशन क्या होगा, searching, ताकि उनका रिकॉर्ड हमको मिल जाए। उसके बाद क्या करना होगा, उस, उसको अपडेट करना होगा। तो searching के बाद हमें अपडेट ऑपरेशन परफॉर्म करना होगा, ठीक, तब जाके वो रिकॉर्ड सही हो पाएगा। तो इसमें दो ऑपरेशन परफॉर्म होंगे, पहले searching मतलब search करके उनका डेटा निकालेंगे और फिर उस डेटा को हम अपडेट करेंगे। तो इस कार्य को करने में दो ऑपरेशन परफॉर्म होंगे, searching और अपडेशन। उसके बाद नेक्स्ट है आपका, मान लीजिए एक क्वेश्चन और हम लेते हैं कि इसमें क्या है कि suppose one wants to find the number of members 65 और ओल्डर। मान लीजिए हमें ऐसे मेंबर्स को फाइंड आउट करना है या उनकी लिस्ट निकालनी है जो पैंसठ साल या उससे बड़े हों। तो अब इसमें क्या होगा, पैंसठ साल या उससे बड़े सारे मेंबर, तो आपको सारे मेंबर का एज चेक करना पड़ेगा, यानी कि आपको सारे मेंबर्स पे विजिट करना पड़ेगा। यानी again this is this is an example of traversal. तो देखिए data structure में जब तक उसके ऑपरेशन आपको क्लियर नहीं होंगे, देखिए पहले दिन से मैं इतने बेसिक से आपको पढ़ा रहा हूँ क्रिस्टल क्लियर करके, आप कॉन्सेप्ट क्लियर रखेंगे तो आगे जब डीप में हम लोग data structure में पढ़ेंगे, चाहे बाइनरी ट्री का traversal है, ग्राफ traversal है, ठीक है, वो सब जब आपको traversal क्लियर रहेगा, जब आपको searching क्लियर रहेगी, आपको इंसर्शन ऑपरेशन क्लियर रहेगा, जब ये अभी आप समझ लीजिए आप data structure की ए बी सी डी पढ़ रहे हैं, अगर ये आपको क्लियर रहेगा तो आगे फिर आपको data structure पढ़ने में प्लस data structure के लिए प्रोग्राम बनाने में किसी भी लैंग्वेज में, चाहे सी लैंग्वेज भी साथ में चैनल पे ऑलरेडी पढ़ाई जा रही है, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और अगर आपको मान लीजिए ऑपरेशन ही नहीं क्लियर है, उनमें ही आपस में कंफ्यूजन है कि कब traversal होना है, कब searching होनी है, कब जो है अपडेशन होना है, कहाँ सॉर्टिंग होनी है, तो फिर उसमें आगे आपको दिक्कत आएगी। तो इसलिए मेरी यही रिक्वेस्ट है कि आप शुरू से पहले लेक्चर से इसको एकदम क्रिस्टल क्लियर करते चलिए, ताकि आगे आपको किसी तरह की प्रॉब्लम ना हो। तो ये traversal हो गया लास्ट वाला 65 एंड एबव वाला जो आपको बताया था। अब इसमें क्या है कि सपोज कीजिए आपको एक example और लेके समझाते हैं कि क्या होता है। मान लीजिए, से चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। मान लीजिए हमने ये नेक्स्ट example लिया, इसमें क्या है कि teacher keeps a class list containing the following data for each student. किसी टीचर ने जो है क्लास की लिस्ट ली हुई है, उसमें स्टूडेंट्स के फॉलोइंग डेटा है। क्या क्या है? नेम, फिर उनका मेजर सब्जेक्ट क्या है, मेजर, फिर हमने कहा स्टूडेंट नंबर, स्टूडेंट नंबर, उसके बाद टेस्ट का क्या स्कोर, तो हमने कहा टेस्ट स्कोर, और उसके बाद हमने कहा उसका फाइनल रिजल्ट क्या है, फाइनल ग्रेड। ठीक, तो एक टीचर के पास क्लास के सारे स्टूडेंट्स का डेटा इस फॉर्म में स्टोर है। एक स्टूडेंट के बारे में उसका name, major, student number, test score और फाइनल ग्रेड। ठीक है, अब इसमें देखिए वन बाय वन इसको करते हैं। जैसे मान लीजिए पहला पार्ट है क्वेश्चन का, फर्स्ट पार्ट क्या है, state the entities, attributes and entity set of the list. ठीक, इसमें एंटिटी कौन है, उसके क्या एट्रीब्यूट है और एंटिटी सेट क्या है लिस्ट की। तो देखिए इसमें एंटिटी क्या होता है, an entity is a real world item, an entity is a real world item. तो इसमें क्या है, हर एक स्टूडेंट एक एंटिटी है। ठीक, तो एंटिटी तो हो गया student, and the collection of students is the entity set. और जो सारे स्टूडेंट्स का कलेक्शन है, जो लिस्ट है टीचर के पास, तो आप इसको लिख सकते हैं कलेक्शन ऑफ स्टूडेंट। ये क्या हो गया, ये हो गया एंटिटी सेट। ठीक, और जो प्रॉपर्टीज है स्टूडेंट की, जैसे उसका नेम हो गया, मेजर हो गया, और सारी चीज, टेस्ट स्कोर हो गया, ये सब चीजें, ये उसके एट्रीब्यूट्स हो गए। ठीक, तो एंटिटी स्टूडेंट हो गया, collection of student entity set हो गया, और एट्रीब्यूट्स की जहां तक हम बात करेंगे, एट्रीब्यूट्स, ठीक, वो इसका नेम हो गया, स्टूडेंट नंबर हो गया और टेस्ट स्कोर हो गया, ये सारी जो चीजें हैं ये इसके एट्रीब्यूट हो गए। क्लियर? तो ये हो तो हो गया पहला क्वेश्चन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए।
ये क्या कह रहा है कि describe the field values, records and file. Describe the field values, records and files. तो देखिए फील्ड वैल्यू क्या होता है, मैं लिख भी दे रहा हूं आपको। Field values, field values are the values assign to the attribute. Field value मतलब किसी एट्रीब्यूट को जो वैल्यू असाइन की गई, जैसे नेम है तो नेम क्या एट्रीब्यूट है। अब नेम में मान लीजिए हमने लिख दिया कि से आकाश, तो वो फील्ड वैल्यू हो गई। मेजर है, मेजर मान लीजिए किसी स्टूडेंट में साइंस है, कॉमर्स है, आर्ट्स है, ड्राइंग है, हमने लिखा आर्ट्स, तो आर्ट्स क्या हो गया, फील्ड वैल्यू हो गई। Clear? The field values for each student constitute a record and the collection of all the student records is the file. तो जब सारी फील्ड वैल्यू, जैसे मान लीजिए एक स्टूडेंट के लिए हमने लिखा से उसका नाम हो गया आकाश, कोर्स हो गया हमने मान लीजिए लिख दिया कॉमर्स, स्टूडेंट नंबर से वन टू, टेस्ट स्कोर हमने लिख दिया साहब एट्टी, फाइनल ग्रेड हमने लिख दिया से बी। दूसरा स्टूडेंट हो गया मान लीजिए हमारे पास से अमन, इसका स्ट्रीम हो गई साइंस मतलब मेजर, स्टूडेंट आईडी हो गई इसकी ट्वेंटी फाइव, टेस्ट स्कोर हो गया से सेवेंटी, फाइनल ग्रेड हो गया कुछ भी ले लीजिए से सी। तो ये जो, ये जो सेट ऑफ फील्ड वैल्यू है ये क्या हुआ, ये एक रिकॉर्ड हुआ। ऐसे ही ये एक रिकॉर्ड हुआ, ठीक। और collection of all these records makes a file. Clear? तो ये फील्ड वैल्यूज हो गई, सारी फील्ड वैल्यूज का कलेक्शन एक स्टूडेंट के लिए रिकॉर्ड हो गया और सारे रिकॉर्ड्स का कलेक्शन फाइल हो गया। क्लियर? ये हो गया question number part A part B. अब यहीं पे कर लेते हैं पार्ट सी में क्या कह रहा है। पार्ट सी में कह रहा है which attributes can serve as primary keys for the list. इस लिस्ट के लिए कौन सा एट्रीब्यूट प्राइमरी की की तरह काम कर सकता है। तो देखिए प्राइमरी की क्या होती है ये भी आप जान लीजिए। प्राइमरी की होती है वो की या वो फील्ड वैल्यू जो यूनिक होती है किसी एक एंटिटी के लिए। तो अब जैसे यहाँ पे हमने बात करें नाम, major, test score, final grade, इसमें कोई चीज़ ऐसी नहीं है भाई एक स्टूडेंट नाम अगर आकाश है तो दूसरे का भी हो सकता है, उसको आप रोक नहीं सकते। एक ने कॉमर्स लिया है दूसरा भी ले सकता है। टेस्ट स्कोर अगर इसका एट्टी आया है तो टेस्ट स्कोर भी आपके हाथ में नहीं कि आप उसका बढ़ा घटा देंगे, दूसरा लड़का भी अस्सी नंबर ला सकता है। और फाइनल ग्रेड तो जो उस रेंज में आएगा उनका सिमिलर होगा ही। तो खाली कुल मिला के ये स्टूडेंट नंबर जो है ये ऐसा दिख रहा है कि ये यूनिक दिया जा सकता है। तो प्राइमरी की वो फील्ड वैल्यू है या वो की वैल्यू है जो यूनिक होती है हर एंटिटी के लिए, यूनिक की।
या यूनिक वैल्यू। तो जैसे इसमें हम स्टूडेंट नंबर को प्राइमरी की बना के डेटा को ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। क्लियर? तो ये सारी चीज़ें हैं। किसी भी data structure का ऑर्गेनाइजेशन आपको बता दिया, आज उसको example लेके आपको समझा दिया कि कहाँ पे कौन सा ऑपरेशन आप परफॉर्म कर सकते हो और किन सर्कमस्टांसेस में कौन से ऑपरेशन परफॉर्म करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट्स, कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट लाइन में कमेंट करके लिखिए, और अगर वीडियो कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इंफॉर्मेशन आपको तुरंत मिल सके। Thank you.